तो आज हम क्लास 12 एक्जरसाइस 1.3 कुश्चिन 7 से स्टार करते हैं क्वेशन 7 में क्या बोल रहा है में कंसिडर एफ आट टू आर गिवन भाइफ एक्स इस इक्वाल टू फॉर एक्स प्लस ट्री हमारे पास फॉंक्शन क्या है फॉर एक्स प्लस टी इवन है फिर टीए हमें डिखाना एफ इनवर्टीबल दीखाने और इनवल्स ऑफ और उसके बाद हमें क्या निकालना है इनवल्स ओ एक्जिस्ट्ट ँएफ पर इंवार्स पार हमने पढ़ था कभी सब्सक्ण Function 11 on 2 129 है तब हम क्या कहते है फंक्शन is invertible means उसका Inverse exist करता है ठीक है तो invertible दिखाने के लिए हमें क्या करना पड़ गए इस function को जो f of x is equal to 4x plus 3 है इसको हमें 11 and on 2 12 दिखाना पड़ेगा इसके बाद हम क्या कह सकते हैं function is invertible इसके बाद क्या हमें दिखाना है inverse of f दिखाना है ठीक है तो देखा हम solution start करते है क्या है हमारे पास function f of x is equal to 4x plus 3 यह function है ठीक है define है r to r में ठीक तो one one के लिए हम क्या करते थे let x1 x2 belongs to r इस function के domain में से हम x1 x2 लेंगे such that क्या होगा f of x1 is equal to f of x2 यह हम लेके जलते हैं लेट करके तो अगर f of x1 f of x2 के equal हो जाए तो f of x क्या हमारे पास 4x plus 3 मीन से यहाँ पर x के जगह है में x1 लिखना है तो 4x1 plus 3 is equal to 4 of x2 plus 3 यही आएगा x यहाँ x के जगह x1 x के जगह x2 ऐसे ही आएगा तो यहाँ क्या आएगा 3 3 cancel हो गया 4x1 is equal to 4 of x2 इस इंप्लाइज क्या हो जाएगा x1 is equal to x2 तो हमने f of x1 f of x2 के equal लेके चला था let किया था x1 x2 के equal आगिया तो therefore function is therefore f is therefore f is a one one function f क्या है हमारे पास एक one one function है ठीक है अब देखो on two के लिए क्या करने हमारे पास on two के लिए यहीं से करेंगे हम led y is equal to 4x plus 3 ठीक है तो यहाँ से हम x की term में value निकालेंगे this implies x is equal to क्या हो जाएगा देखो 4x is equal to y minus 3 this implies यहाँ से x is equal to क्या हो जाएगा y minus 3 upon 4 यहाँ गया x y की term में ठीक है तो अब देखो for any y belongs to r there exist x is equal to y minus 3 upon 4 belongs to r co-domain okay such that f of x हमारे पास किसके equal आने चाहिए on two के लिए f of x is equal to y आने चाहिए ठीक है f of x is equal to f of x के जगे हम क्या रख सकते हैं यह value रख सकते हैं y minus 3 upon 4 is equal to means function f में हमें x के जगे यह value रखना है function f क्या हमारे पास यह 4x plus 3 देखो यहां पर function f क्या हमारे पास f of x 4x plus 3 तो यहां पर रखते हैं x के जगे पर हमें y minus 3 upon 4 रखने हैं तो 4 into y minus 3 upon 4 टेक यहां पर plus 3 ठीक है तो यह 4 4 क्या हो जागा cancel हो जागा यहां से क्या आएगा हमारे पास y minus 3 plus 3 यह बचा यह cancel हो गया किसके बराबर आगया y के बराबर means हमारे पास देखो हमने यहां पर क्या यह था f of x लिया था f of x किसके बराबर आगया हमारे पास y के बराबर आगया for every y for any y domain में से code domain में किसी भी y के लिए हमारे पास x यहां पर exist हो रहा है such that f of x is equal to क्या हो रहा है y और यह दियर्फोर एफ इस on to function f क्या हो गया हमारा एक on to function हो गया अगर f on 2 हो गया वन वन भी हो गया तो f is invertible function ठीक है therefore यहां पर हम लिखते है therefore f is an invertible function ठीक एफ क्या है एक invertible function एमाइस इसका inverse exist करता है invertible हो गया यह note कर लेना इसके बाद कहा निकालना हम है find the inverse of f means हमें इस function का क्या निकालने इनवर्स निकालना है ठीक है तो हम inverse निकालते हैं यहां से इनवर्स निकालने के लिए देखो याद करना हमने पहले question में भी पढ़ा था इससे पहले वाले question में question about six में हमने क्या था क्या करना पढ़ता है हमें इन्वास निकालने के लिए सॉफ heigh Marx इसक्वाइच आना चाहिए फॉफ घॉफ इसउसे को elfानुकर लेशक निकालने के लिए बार्ढेलगर देखो इन्वास निकालने के लिए हमें in terms of y लाना है एक्स को इस इंप्लाइस पोर एक्स इस इक्वल तो य माहिनस थ्री ठीक इस इंप्लाइस एक्स इप्लाइस एक्स इस इक्वल ट्या होगा y-3 अपॉन four यहाई होगा तो इसी X को हम क्या मानते थे जी ओफ Y मानते थे ठीक तो हम Define करते हैं जी Let us define जी सेच देखो यहां पर डोमें और को डोमें दोनों आर है तो क्या होगा हमारा कुछ नहीं होगा दोनों फिर कहां से कहां जाएगा जी कहां से कहां जाएगा आर से आर में ठीक है अगर देखो हमारा यहां यहां आर होता है यहां सेड ऑफ नैच्राल नमबर यहां रियल नमबर होता है तो इसमें G के से डिफाइन होता है गांड हो जाएगा है औ मालमेन एसकतं है और डॉमेन हो जाएगा और टो है ठीक है तो सुछायrän के यहां तो दोनों और है इसलिए घयार्टु आरr by define g कैसे define हो गए g of y is equal to y minus 3 upon 4 इसी को हमें g of y function मानना है ठीक है अब देखो g of y तो आ गया है inverse निकालने के लिए दो गनीशन था फिर g अगर निकल गया है तो क्या निकालना हमें gauf of x निकालना है और 4 gauf y निकालना है तो gauf of x निकालते हैं हम now gauf of x is equal to क्या होगा gf of x ठीक तो gf of x means g function में जहां जहां y है वहां f of x बुट करना है तो क्या है जाएगा हमारा f of x minus 3 upon 4 तो f of x क्या है हमारे पास function 4x plus 3 तो यहां से 4x plus 3 minus 3 divided by 4 तो यहां से क्या हो रहा है 3 3 cancel हो रहा है और च्याबचा हमारे पास 4x upon 4 तो यह 44 cancel हो गया हमारे पास x आगे ठीक तो gauf of x x के बराबर आगे यह तो आगे फास कंडिशन second condition क्या होता हमारा fog of y किसके equal आना चाहिए y के एक वाला आना चाहिए तो fog of y को हम कैसे लिख सकते है f of g of y ठीक है तो यह देखो क्या होगा f of g of y ठीक है तो f function में हमें जहाँ जहाँ x से वहाँ g of y पूट करने है तो क्या है f function हमारे पास 4 into g of y ठीक 4 g of y plus 3 अब g of y की value पूट करो जियो फाई क्या है y minus 3 upon 4 तो 4 into y minus 3 upon 4 plus 3 यहां पर क्या हो गया 4 4 cancel हो जा क्या आएगा y minus 3 plus 3 3 3 cancel हो गया क्या हमारे पास equal to y means fog of y भी हमारे पास क्या आगया y के बराबर आगया ठीक है तो देखो यहां से बोफ of x भी x के बराबर आगया fog of y भी y के बराबर आगया तो function g क्या है inverse है किसका f का therefore g of of x is equal to x and fog of y is equal to y so therefore g is inverse of f thik inverse of f तो हम कैसे लिख सकते है इसको आई f inverse is equal to g ऐसे भी लिख सकते है and given by f inverse y is equal to g of y is equal to क्या होगा g of y के हमारे पास y minus 3 अपोन 4 y-3 upon 4 तो यह क्या हो गया हमारा inverse हो गया किसका इस function कर ठीक है तो यहां से देखो आपको एक और चीज़ पता चलगे कि invertible अगर हमें शो करना है तो सबसे पहले क्या करना है function को 11 और on 2 शो करना है उसके बाद हमें क्या होगा inverse find करने के लिए अगर बोला होगा तो inverse find करना है नहीं तो invertible निकाल के हमें रखना है ठीक है